रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की फिल्म ब्रह्मास्त्र को लेकर इस वक्त बहुत बड़ी खबर आ रही है। ब्रह्मास्त्र की रिलीज के बाद पीवीआर और आईनॉक्स सिनेमा हॉल्स को 800 करोड़ रुपए का घाटा हो गया है। अचानक इतने बड़े घाटे ने सबकी सांसें फुला दी हैं। दरअसल रणबीर और आलिया की इस फिल्म को मिक्स रिव्यूज मिले हैं, जिसके चलते दो मल्टीप्लेक्स चेन के निवेशकों को 800 करोड़ रुपए से ज्यादा का घाटा हो गया है। बिजनेस इनसाइडर की खबर के मुताबिक ब्रह्मास्त्र को लेकर काफी हाइप बनाई गई थी, लेकिन जब फिल्म रिलीज हुई तो क्रिटिक्स ने फिल्म को खास नहीं बताया और इसका सीधा नतीजा ये हुआ कि पीवीआर और आईनॉक्स के शेयर धड़ाम हो गए और निवेशकों को सीधा 800 करोड़ रुपए से ज्यादा का घाटा हो गया। हालांकि ब्रह्मास्त्र ने पहले दिन करीब सैंतीस करोड़ रुपए की कमाई की है, जो फिल्म के लिहाज से तो बढ़िया है, लेकिन इसकी वजह से निवेशकों का बहुत पैसा डूब गया है। 400 करोड़ रुपए में बनी ब्रह्मास्त्र ने अपने से दोगुने पैसों का घाटा करा दिया है। ब्रह्मास्त्र को हिंदी सिनेमा की डूबती नैया को पार लगाने वाली फिल्म माना गया था। सिनेमा हॉल्स के निवेशकों को लगा था कि इस फिल्म को देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और नतीजा ये हुआ कि निवेशकों के अरमान टूट गए और पीवीआर और आईनॉक्स के शेयर तुरंत टूट कर गिर गए। फिलहाल इस वक्त बाजार में तबाही मची हुई है। ब्रह्मास्त्र की वजह से इतना बड़ा घाटा हो जाएगा ऐसा सपने में भी नहीं सोचा था। अब सवाल यह है कि इतने बड़े नुकसान की भरपाई कौन करेगा। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood Pe Charcha को सब्सक्राइब कीजिए।